दोस्तों, सबसे पहले मैं तो आपसे माफ़ी मांगना चाहता हूँ, क्योंकि मैं इसका सेकेंड पार्ट लोड नहीं कर पाया। मेरे सेकेंड पार्ट का नाम है फोनेटिक ट्रांसक्रिप्शंस। फोनेटिक स्क्रिप्ट का सेकेंड पार्ट मैं लोड करने जा रहा हूँ, क्योंकि इसका पहला भाग मैंने अपने चैनल Vidya ek jyoti पर लोड कर दिया है और उस समय से आकस्मिक दुर्घटना की वजह से मैं अपना सेकेंड पार्ट लोड नहीं कर पाया। मैंने अपने अपलोड ना करने की वजह बता दी, इसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ। अब मैं अपना सेकेंड पार्ट अपलोड करने जा रहा हूँ। ये है फोनेटिक स्क्रिप्ट। फोनेटिक स्क्रिप्ट में आप देख सकते हैं आपके सामने forty four, forty four symbol आते हैं, जिस सिंबल के तहत हम किसी भी वर्ड का प्रोनाउंसिएशन आसानी से कर सकते हैं। यदि ये आपको पता नहीं है तो आप इसके बगैर किसी भी वर्ड का प्रोनाउंसिएशन अच्छे तरीके से नहीं कर सकते हैं। अक्सर मैंने देखा है बहुत से लड़के इसको समझ नहीं पाते हैं। जब भी वो लोग डिक्शनरी को ओपन करते हैं, ओपन करने के बाद किसी भी वर्ड को देखते हैं तो वर्ड के सामने, वर्ड के सामने उनके पास, उनके सामने ऐसे सिंबल देखने को मिलते हैं हर वर्ड के सामने। जैसे कि ये आपको सामने देखने को मिल रहा है कि ऐसे सिंबल दिया गया है, बच्चे पकड़ नहीं पाते हैं। बच्चे जब पकड़ नहीं पाते हैं तो किसी से पूछते हैं, हर किसी को ये पता नहीं होता है, क्योंकि ये ग्रामर की बारीकियां हैं, ये हर किसी को मालूम नहीं होता है। और मैं आज सोचा कि थोड़ा बच्चों के उसके बारे में बता दूं, इसका सेकेंड पार्ट भी बना दूं। आज मुझे मौका मिल गया है, देर से बनाने के लिए क्षमा चाहता हूं। देखिए सिंबल किसी भी, किसी भी डिक्शनरी को खोलेंगे, अक्सर ये डिक्शनरी आपको ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी जो इंग्लिश टू इंग्लिश होती है उसमें ज़्यादातर देखने को मिलेगा, जिसमें हिंदी वाला ऑप्शन होता है नहीं मिलता है। ये जो आपका सिंबल बना रहेगा किसी भी वर्ड के आगे, तो ऐसे ये उल्टा सी है, ये उल्टा सी है। उल्टा सी होने के वजह से हमारी देव, देवनागरिक इक्विवेलेंट है, जो देवनागरिक तुल्य है आ, आ, जिसपे ये क्या है हमारा उल्टा चंदे की तरह बना है आ। अगर हम एज इन पार्ट, एज इन का मतलब होता है के रूप में, यदि हम पार्ट के रूप में पार्ट को पढ़ना चाहें तो ये जो इसके बीच में सिंबल आएगा तो आपको वहाँ प्रोनाउंसिएशन हिंदी में लिखा हुआ नहीं मिलेगा। आप किसी भी ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी द्वारा तैयार किया गया ये जो डिक्शनरी है ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी, उसमें ये नहीं मिलेंगे आपको हिंदी में लिखे हुए, सीधे आपको ये सिंबल ही मिलेंगे। सिंबल को देखकर आपको पकड़ना होता है। एक बार इस सिंबल को सीख गए तो दूसरा पकड़ने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। ये सिंबल ये सिंबल उल्टा सी के समान है, जिसको हम पी यानी प, इसके बारे में मैं इसके बाद वो कॉन्सोनेंट वाला बारे में बताऊंगा पार्ट थ्री में। पहले तो पार्ट टू खत्म हो जाए तो सी है तो पी और दिए है आ अट पॉट, इसको हम पार्ट पढ़ेंगे। फिर ये है हमारा उल्टा सी अगला। उल्टा सी होने के बाद इसके बाद आगे दो कॉलन का चिन्ह बना हुआ है, ये एक स्पेशल चिन्ह इस आ एज इन वाल। यदि हम वाल को पढ़ें, वाल दिखा रहेगा, यदि किसी बच्चे को वाल पढ़ने नहीं आता है तो आप एक बार इस सिंबल को यानी देवनागरिक तुल्य को, देवनागरिक तुल्य को, देवनागरिक तुल्य को ए, वाल, आ वाल लिखते हैं, वाल, ये हम इसको वाल पढ़ते हैं। वाल पढ़ने के बाद, हाँ तो मेरे प्यारे दोस्तों, अब मैं अगला बताने जा रहा हूँ। ये जो आपका ई लिखा हुआ है उसके बाद आई की तरह ये सिंबल बना है, तो हम अपने समझने के लिए ए ई पढ़ते हैं, ए ई, ए ई, ए ई। और हम इसको फेस को पढ़ें, इसका फेस का प्रोनाउंसिएशन करें तो फे ए ई एस, फेस, फेस इसको पढ़ते हैं। लेकिन बहुत से बच्चे इसको फेस पढ़ देते हैं, जबकि हमारा शुद्ध प्रोनाउंसिएशन ए ई यानी एफ से फ, ए ई फे ई एस, फेस, फेस होता है। और ये हमारा अगला सिंबल है ई, जिसको हम पढ़ते हैं ए आ। क्या पढ़ते हैं? ए आ। जैसे हमारा लिखा है सी ए आर ई के आर, तो लोग लास्ट में र बोल देते हैं, लेकिन ये होता नहीं है। के अ, के अ इसको बोलते हैं, के अ। उसके बाद हमारा अगला सिंबल है आई और उल्टा ये जो ई बना है, तो हम इसको देवनागरिक, अपने देवनागरिक तुल्य में क्या पढ़ते हैं? ई अ, ई अ। आप लोग सुन रहे हैं ई अ। एज इन डियर के रूप में यदि हम डियर को पढ़ना चाहते हैं तो लोग, लोग अक्सर डियर बोलते हैं, डियर, पर ये नहीं होता है। पर हमारा प्रोनाउंसिएशन होगा डी, डी, जैसे डी में ई लगा है तो डी अ, डी अ, डी अ, ये हमारा सिंबल ऐसे रहेगा। फिर आगे हमारा अगला सिंबल है यू और उल्टा ई है, यू और उल्टा ई है, जिसको हमारा देवनागरिक जो है उ अ, क्या है? उ अ। तो हम यदि पुअर को पढ़ना चाहें तो लोग तो पुअर बोलते हैं, पर पुअर वो गलत हो जाता है।
पी डबल ओ आर जो है, हम इसको पढ़ेंगे पुअ पुअ। इसलिए कोई विदेशी जब इधर इंडिया में आकर अपने इस वर्ड को बोलता है तो लोग कभी कभी हंसने लगते हैं, पर ऐसा नहीं होना चाहिए, क्योंकि वहाँ की अंग्रेजी फ्लुएंसी है और ये सीधे वो शुद्ध वर्ड बोलते हैं, इसलिए यहाँ के बच्चे समझ नहीं पाते हैं और इंडियन लैंग्वेज में आर बोल लेते हैं, पर इसको हम बोले जितना ही शुद्ध करके पुअ, ये हमारे लिए बेटर रहेगा। दोस्तों, मैं आपको अब इसके बाद अगले बारे में बताने जा रहा हूँ। हाँ तो इसका हमारा अगला भाग है ये जो छूट चुका था, जिसमें मैं आज पूरा कर दूंगा इसको। हमारा जो ये फोनेटिक वॉवेल वाला है, वॉवेल का हिस्सा मैं पूरा कर दूंगा और कॉन्सोनेंट का अगला हिस्सा मैं अगले पार्ट में लोड करूंगा। तब तक के लिए मैं आगे ये बताने जा रहा हूँ। देखिए, ये हमारा है उल्टा ई और यू। जब आप इसको ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी के हर वर्ड के आगे देखेंगे, हर वर्ड में मतलब कहने का मतलब है कि जिस वर्ड में जिसकी जिसकी ज़रूरत पड़ी, जैसे गो लिखा है, गो, हम यहाँ पे भारत के जितने भी बच्चे हैं या कोई भी है जो उतना जानता नहीं है तो उसको सिर्फ यही जानता है कि हम जी ओ को गो ही बोलते हैं, पर जी ओ को गो नहीं बोला जाता है। ज़रा ध्यान दीजिए, जी से हम हिंदी में पढ़ लेते हैं ग, पर आगे लिखा है आ उ, गौ, हम इसको बोलते हैं गौ, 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 ये हमारा प्रोनाउंसिएशन है गौ। उसी तरह अगले सिंबल की तरफ चलते हैं, ए यू लिखा है, ए यू। जब हम इसका प्रोनाउंसिएशन करते हैं तो आऊ होता है, देवनागरी में क्या होता है, आऊ। जैसे कि एन ओ डब्ल्यू दिया है, एन ए ओ डब्ल्यू, तो नाव, क्या बोलते हैं, नाव। उसके बाद अगले सिंबल की तरफ चलते हैं, ए आई, क्या लिखा है, ए आई। ए आई को आई बोलते हैं, क्या बोलते हैं, आई। जैसे ए फाइव है तो एफ से फ हो गया, आई भी फाइव, क्या होता है, फाइव, फाइव, क्या बोलते हैं, फाइव। उसी तरह हमारा उल्टा सी है और आई अगला सिंबल है। सिंबल ये हमारे फोनेटिक स्क्रिप्ट स्क्रिप्ट के वावेल के हिस्से हैं जो ट्वेंटी होते हैं। तो उल्टा सी है, आई है, इसको हम पढ़ते हैं आई, जैसे बॉय में पढ़ेंगे, बॉय के रूप में बी है ये, और उल्टा सी आई, तो इसको पढ़ेंगे बी, बी से ब, आई, बाय, क्या पढ़ेंगे, बाय। तो कितने लोग बॉय, बॉय, बॉय।
बॉय बोलते हैं। ये हमारा आज का फोनेटिक स्क्रिप्ट का वावेल वाला हिस्सा समाप्त हुआ। इसके लिए धन्यवाद। हम मैं इसके लिए धन्यवाद। मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि जिस किसी ने भी मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, मेरे चैनल का नाम है Vidya ek jyoti, कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। बगल में दिए हुए बेल आइकन घंटी को भी प्रेस कर दें ताकि समय पर आने वाली मेरी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। धन्यवाद।